इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि खांसी ठीक करने के लिए आपको कौन सी दवाई लेनी चाहिए। खांसी को रोकने के लिए या ठीक करने के लिए मेडिकल शॉप पर आपको बिना prescription वाली कई दवाइयाँ मिल जाएगी, जिनमें मुख्य रूप से दो प्रकार की दवाइयाँ होती है। पहला होता है कफ सप्रेसेंट और दूसरा expectorant. ये दवाइयाँ आपको टेबलेट या सिरप के रूप में मिल सकते हैं। कफ सप्रेसेंट्स को एंटीट्यूसिस भी कहा जाता है। ये कफ रिफ्लेक्स यानी खांसी की अनैच्छिक क्रिया को रोककर खांसी से राहत दिलाते हैं। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन बहुत ही सामान्य कफ सप्रेसेंट है, जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी को रोकने के लिए किया जाता है। इसके प्रोडक्ट कई नामों से आते हैं। तो सूखी खांसी होने पर इसे रोकने के लिए आप इस कंपोजिशन का प्रोडक्ट अपने नज़दीकी मेडिकल शॉप पर जिस भी नाम से मिलता है उसे ले सकते हैं। दूसरी तरह की जो दवाइयाँ हैं एक्सपेक्टोरेंट्स में सीने में जमे म्यूकस यानी कफ को पतला करती है। तो अगर आपको गीली खांसी है, आप expectorant मेडिसिन ले सकते हैं। एकमात्र expectorant जो बिना prescription के over the counter मिलता है वो है ग्वाइफेनिसिन। ये आपको कई प्रोडक्ट नामों से मिल जाएगा। खांसी रोकने वाली और बलगम से राहत दिलाने वाली दवाइयाँ अक्सर कॉम्बिनेशन में आती है। इसमें अक्सर मिलने वाली कॉम्बिनेशन है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन और गुआइफेनिसिन। ये जो दवाइयाँ हैं और कोई दूसरी दवाइयों के साथ भी कंबाइन होकर आती है जो खांसी के साथ साथ सर्दी के दूसरे लक्षणों से भी राहत दिलाते हैं, जैसे कि पेन रिलीवर्स, डीकंजेस्टेंट, एंटीहिस्टामिन्स आदि भी खांसी की दवाइयों में मिले रहते हैं। यदि आपका मुख्य लक्षण खांसी है तो आमतौर पर ऐसे उत्पादों से बचना सबसे अच्छा होता है जिनमें एंटीहिस्टामिन होते हैं, जैसे कि डाइफेनहाइड्रामिन या फिर डीकंजेस्टेंट जैसे कि इफेड्रिन, क्योंकि इनका सुखाने वाला प्रभाव होता है जिससे बलगम गाढ़ा हो जाता है और इसे फेफड़ों तथा श्वास नली से बाहर निकालना मुश्किल हो जाता है, जिससे खांसी के लक्षण बिगड़ने लगते हैं। खांसी के लिए इनके अलावा और कई दूसरे over the counter दवाइयाँ हैं जिन्हें खांसी आने के कारण के आधार पर लिया जाता है, जैसे कि खांसी अगर पोस्ट नेज़ल ड्रिप के कारण है तो डीकंजेस्टेंट्स जैसे कि स्यूडो इफेड्रिन या एंटीहिस्टामिन जैसे कि डाइफेनहाइड्रामिन युक्त दवाइयाँ खांसी को ठीक करने में मदद करते हैं। खांसी अगर जी ई आर डी यानी गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़ अर्थात एसिडिटी की सीवियर कंडीशन के कारण है तो आप फेमोटिडीन, सिमेटिडीन, ओमेप्राजोल, लेंसोप्राजोल या इसोमेप्राजोल युक्त कोई भी एक दवाई ले सकते हैं। जब खांसी बहुत सीवियर हो तो over the counter दवाइयों और घरेलू उपचारों से हो सकता है आपको आराम ना मिले। उस अवस्था में आपको डॉक्टर द्वारा दी जाने वाली prescription medicine की आवश्यकता होगी। तो चलिए अब समझते हैं खांसी की prescription वाली दवाइयों के बारे में। कोडिन और दूसरे नारकोटिक युक्त दवाइयों को अक्सर प्रभावी कफ सप्रेसेंट्स यानी खांसी रोकने की दवाई के रूप में उपयोग किया जाता है। कई बार इन्हें over the counter cough suppressant dextromethorphan या expectorant गुआइफेनिसिन के साथ कंबाइन करके भी प्रोडक्ट बनाए जाते हैं। तो डॉक्टर आपको ऐसे कॉम्बिनेशन वाली दवाइयाँ भी दे सकते हैं अगर आपको ज़्यादा खांसी है तो। यदि खांसी वूपिंग कफ, काली खांसी, निमोनिया, कॉम्प्लिकेटेड ब्रोंकाइटिस या साइनोसाइटिस की वजह से है तो आमतौर पर इसका सिफेलोस्पोरिन या एजिथ्रोमाइसिन जैसे एंटीबायोटिक से इलाज किया जाता है।
यदि खांसी एलर्जीज जैसे कि हे फीवर आदि के कारण है तो इनहेल्ड नेजल स्टेरॉइड्स को प्रिस्क्राइब किया जाता है। कई बार पोस्ट नेजल ड्रिप के कारण होने वाली खांसी ओवर the counter दवाइयों से ठीक नहीं होती। उस परिस्थिति में आइप्राट्रोपियम ब्रोमाइड युक्त नेजल इनहेलर्स यानी नाक से सूंघी जाने वाली दवाई आपकी मदद कर सकती है। यदि खांसी अस्थमा के कारण है तो प्रिस्क्रिप्शन इनहेल्ड ब्रोंकियोडायलेटर्स और इनहेल्ड स्टेरॉइड्स एयरवे यानी वायु मार्ग में सूजन को कम करने में मदद कर सकते हैं। कुछ समय के लिए दी जाने वाली ओरल स्टेरॉइड्स जो एयरवे में सूजन को कम करने में मदद करती है कभी कभी क्रोनिक कफ यानी पुरानी खांसी से राहत दिलाने के लिए भी प्रिस्क्राइब की जाती है। जब जीईआरडी यानी एसिडिटी की सीवियर कंडीशन के कारण आने वाली खांसी ओवर the counter दवाइयों से ठीक ना हो तो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर जैसे कि ओमेप्राजोल, रेबेप्राजोल, पेंटेप्राजोल युक्त प्रिस्क्रिप्शन दवाइयाँ खांसी से राहत दिलाने में मदद कर सकती है। तो इस तरह से इस वीडियो में आपने जाना कि खांसी को ठीक करने के लिए आप कौन-कौन सी दवाइयाँ ले सकते हैं। अगर आपको इसी तरह की स्वास्थ्य और मेडिसिन से संबंधित और जानकारियाँ चाहिए तो सब्सक्राइब करिए UG pharma guide चैनल को और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलिए। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।